लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले 20 साल पुराने का लाहिरन शिकार मामले में गुरुवार को जूदपूर की चीप जूडिशियल मजिस्ट्रेट सी जेम की कोट में सल्मान खान को दोशिक करार दिया सी जेम देव कुमार खत्री ने सल्मान को 5 साल के 20 सजा सुनाई और 10,000 रुपए का जुर्मान ना लगाया उसके बाद सल्मान को जूदपूर जेल भेजा गया विचाओ थी बार वहां गये हैं जेल जाने के बाद सल्मान को खाना दिया लेकिन उन्होंने खाना खाने से मना कर दिया ये खाना दिया गया था सल्मान को जेल डियाई जी ने बताया कि जेल नेमों के अनुसार सल्मान खान को रोटी, पता गोबी की सबजी और चने की दाल खाने के लिए दी है लेकिन उन्होंने खाना नहीं खाया और भूखे सो गए उन्हें जेल में दाफिल करते समय मेडिकल जाज कराई गई थी शुरुवात में उनका ब्लड प्रेशर हाई था लेकिन कुछ देर बाद दुबारा जाज कराने पर सही पाया गया सल्मान की तरफ से अभी तक कोई डेमांड नहीं आई है उनके बोडी गार्ड शेरा सल्मान के लिए कुछ कपड़ेवा नाश्ता लाए थे लेकिन नाश्ता वापस लोटा दिया गया है सल्मान को धंकी को देखते हुए तीन स्तरी सुरक्षा विवस्था की है सल्मान ने टाइलेट की विवस्था के बारे में पूछा था उन्हें बात्रूम वगीजर को लेकर खुद का क्या पुराना वादा भी याद है शायद वे इस बार पूरा करें उन्हें खाने वपीने को वही सब कुछ मिलेगा जो अन्य कैदियों को दिया जाता है अकेले रखा गया है सल्मान को करीब 11 साल बाद सल्मान खान एक बार फिर देश की सबसे सुरक्षित जेलों में से एक जोधपूर जेल पहुंचे इस जेल में चौथी बार पहुंचे सल्मान को कैदी नंबर 106 बनाया गया है उन्हें वार्ड नंबर 2 के एक कमरे में अकेले में रखा गया है अब वे जेल में आसाराम के पड़ोसी बन गये है 11 बरस में जोधपूर जेल काफी बदल चुकी है और यहां कई को ख्यात गैंस्तर बंद है जिन से सल्मान की जान को खतरा हो सकता है ऐसे में उन्हें जेल में सबसे सुरक्षित मानी जाने वाले स्थान पर रखा गया है 2006 में ये था सलमान का कैदी नमबर वर्ष 2006 में पांच साल की सजा सुनाय जाने के बाद सलमान छे दिन के लिए जूदपूर जेल में कैदी नमबर दोस ओदस बनकर रहे थे जेल में सलमान की बैरक में हत्या के आरोप में सजा काट रहा महेश सैनी रहा था जेल में रहने के दोरान यहां के सीमित और बदबूदार टॉयलेट्स के कारण सल्मान को सबसे अधिक दिक्कतों का सामना करना पड़ा था इसके अलावा जेल की गर्मी ने सल्मान की जम कर परीक्षा ली जेल की बैरक के सीमित पंकों में सल्मान को एक एक पल निकालना भारी पड़ गया था इससे सल्मान को अहसास हुआ कि जेल के अन्यबंदी कितनी दिक्कतों का सामना कर रहे हैं रहा होते समय उन्होंने वादा किया था कीवे जेल के सभी टॉयलेट्स को सुधारने और बैरक में कूलर लगाने के लिए राशी प्रदान करेंगे जेल से निकलने के बाद माया नगरी मुंबई लोटने के बाद सल्मान अपना वादा भूल रहे